हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल सोच परहार में मैं हूँ अड़ोकेट सनी शर्मा और दोस्तो आज के इस वीडियो में आपको डीवी एक्ट से सम्मंदित एक बहुत इंपॉर्टन लेटेस जज्जमेंट बताने वाला हूँ अब दोस्तो ये जो जज्जमेंट अभी हाली में आया है इसे आप ये कह सकते हो कि पती के point of view से ये negative है क्योंकि दोस्तो देखे जब डीवी का केस पतनी फाइल करती है तो दोस्तो कई सारे factors होते हैं जिन पर आपने वीडियो भी देखे होंगे कि भाई डीया रिपोर्ट उस केस दर्ज किया जाता है महीला के द्वारा की उसके साथ कुछ घटना घटी है आपके घर में रहते वे घरेलो हिंसाकारी तो ये तो इस प्रकार का केस महीला के द्वारा दर्ज आपके उपर करा दिया जाता है लेकिन दोस्तो इस के लिए क्या होता है कि initial level पे ही protection officer के द्व एक रिपोर्ट लगाई जाती है जिसे कि हम DIR रिपोर्ट या domestic inquiry रिपोर्ट भी कहते हैं लेकिन इहाँ पर दोस्तो कोट ने कहा दिया कि ये पतनी protection of women from domestic violence act 2005 की धारा बारा के अंतरगत DV का case फाइल करती है तो उसके लिए जो DIR है वो compulsory नहीं है अब ऐसा क्या मामला था क्य दें ताकि future में जब भी इस प्रकार के latest update आयें और मैं आपके लिए लेकर क्या हूं तो उसकी जानकरी आपको सबसे पहले मिलें दोस्तो मामला ये ऐसा था कि DV Act के अंतरगत 4500 परमंद का interim maintenance का order court ने ex party कर दिया था अब ये जो DV का case था ये महिला ने अपनी शादी के एक साल के बाद दर्ज कराया था और पती का कहना था कि प्राइमा फेसिया DV जैसी घटना का कोई भी evidence कोई भी साक्षे पत्रवली पर नहीं था और जो महिला थी वो केबल कुछी दिन अपने पती के साथ रही थी अब इस चीज के खिलाब जो पती था वो आया था high court में कि और पती का version ये था कि ये जो पूरा मामला था इसके अंतरकत कहीं पर भी डिया रिपोर्ट नहीं थी और बिना डिया रिपोर्ट के एक्सपार्टी के रूप में maintenance court नहीं कर सकती है लेकिन दोस्तों देखो जो courts होती है वो सारी इसे जोगों देखती है अब court ने देखा कि भाई आपको उसका reply file करने के लिए proper मौका दिया गया जितना legal time होता है वो आपको दिया गया लेकिन आपने अपना reply file नहीं किया और current time पे आप cross examination की stage पे मामला चल रहा है अब आप ये कह रहे हैं कि एक्सपार्टी order गलत हो तो यानि court का कहना ये था कि यदि आप अपना WS यानि return statement file ही नहीं करेंगे अपना reply file ही नहीं करेंगे तो court आगे तो move होगी ना चीजों को आगे तो बढ़ाएगी और जो भी इसमें maintenance का burden हो बाकी लोगों पर नहीं हजबेंट पर है हजबेंट दे और साथी court ने ये भी clear किया कि इस प्रकार का ex party order करने के लिए DIR किसी भी प्रक किती में आज के समय पे नहीं है कोट का ये मानना है कि DV Act के अंतरकत ये DIR report नहीं भी लेगी है तब भी जो ladies है वो इस मुकदमे को चला सकती है और दोस्तों आप लोग की help के लिए judgment का link आपको इस वीडियो के नीचे description में मिल जाएगा वहाँ जाके आप पूरे मामले को जा सकते हैं नेक्ट वीडियो में नई लीगल जानकारी के साथ मैं आप से फिर मिलता हूं तब तक के लिए goodbye and thank you for watching, take care